आदेने सभापती जी राश्ट्पती जी ने अपने अभिवाशन में विस्तार से सब चार सबसे बड़ी जातियों के विशे में हम सब को सम्मुदित किया था युवा नारी जरीब और हमारे अन्नदाता हम जानते हैं इनकी समस्याएं ज्यादातर एक प्रेबान हैं उनके सपने भी एक समाधान है और उसके समाधान अगर करने है तो थोड़ा उनलिस विस का फटरगे गा लेकिन इन चारों वर्गों के समाधान के रास्ते भी एक ही है और इसलिए उन्होंने बहुत ही उप्यूक्त रुप्त से राष्ट का बारदर्शन किया है कि इन चार स्तंभों को मजबूत करिए देश विख्षीद भारत के तरफ तेजगति से आगे बढ़ेगा अधर्य सभापती जी अगर हम 21 सदी में हैं हम विख्षीद भारत के सपन को इसी सदी में 2047 तक स्विकार करना चाहते हैं तो बीश्वी सदी की सोच नहीं चल सकती सवाइचे बीश्वी सदी का स्वार्थी एजन्डा मैं और मेरा वाला जो खेल है न वो 21 सदी में देश को सम्रुद्ध नहीं विख्षीद भारत नहीं बना सकता है कॉंग्रेश इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार क्यों जरूत पड़ी उनको मैं तो नहीं जानता हूं लेकिन अगर उनको जरूत पड़ी है तो पहले ज़रा अपने गरीबान में जहांके उनको पता चले का क्या किया है बलीत पिछड़े और आदिवासी कॉंग्र जन्मजात उनकी सबसे बड़ी बिरोधी रही है और मैं तो कभी कभी सोचता हूं अगर बाबा साम न होते न तो शायद कि ऐसी एस्ट्री को आरक्षन मिलता कि नहीं मिलता ये भी मेरे में में सवाल होता हुए आदने सवाबत देजी और मैं ये कह रहा हूँ इसके पीछे मेरे पास प्रमान है इनकी सोच आज से नहीं उस समय से ऐची है मेरे पास प्रमान और मैं प्रमान के सिवाए मैं यहां कहने के लिए नहीं आया और जब बाते महां से उठी है तो फिर तैयारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्छे तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुर्वक नहरुजी को इंदियों नों ज्यादा याद करता हूं क्योंकि हमारे साथ्यों के अपेक्षा रहती है कि जड़ा उनको तो बोलो कुछ तो बोला से अब देखे एक बार नहरुजी ने चिठी लिखी थे और यह चिठी मुख्यम मंत्रियों को लिखी थे मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूं उन्होंने लिखा था यह देश के प्रधान मंत्री पंडित नहरुजी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षण को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षण तो कताई नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशलता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए यह पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ यह जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर एससी एस्टी ओबीसी को नौकरियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आंकली गिनाते हैं कि इतने यहां है इतने यहां है उसका मूल यहां है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उत समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहां पर बहुते सवापती जी यह कोट पड़ रहा हूं आप वेरिफाइ कर सकते हैं मैं पंडित लेरू का कोट पड़ रहा हूं अजया राधनिया सवापती यह लिए ने जो कहा वो गॉंगरेस के लिए हमेशा से पत्ता बट्रूप आप तो जानते हैं पत्थर की लकीर होता है नेरुजी ने कहा मैं पत्थर की लकीर उनके लिए हैं दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती हैं मैं अंगिनत उदाहर देख सकता हूँ लेकिन मैं एक उदाहर जरूर देना चाहता हूँ और वह उदाहरा मैं जम्मू कश्मीर का देना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने जम्मू कश्मीर के एस सी एस्टी ओवीसी को साथ दसकों तक उनके अधिकारों से बन्चीत रखा आर्टिकल 370 370 मैं हम कितनी जीतेगे उचकी बाद अभी नहीं कर रहा हूँ आर्टिकल 370 को निरस्त किया तब जा करके इतने दसकों के बाद एस्टी एस्टी ओवीसी को वो अधिकार मिले जो देश के लोगों को बर्सों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में फॉरेस राइट्स एक्ट उनको प्राप नहीं था जम्मू कश्मीर में प्रिमेंस अफ एट्रोसिटी एक्ट नहीं था यह हमने 370 हटा कर यह अधिकार उनको दिये हमारे ऐसी समुझाय में भी सबसे पीछे पीडी कोई रहा तो हमारा वालमी की समाज रहा लेकिन हमारे वालमी की परिवारों को भी साथ साथ दसक के बाद भी जम्मू कश्मीर में रहे लोगों के सेवा करते रहे लेकिन डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया यह है और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूं कि स्थानिय निकायों में लोकल सेल्फ गर्वर्मेंट में कि ओबी सी के आरक्षन का विदेग भी कल छे परवरी को लोग सभा में भी पारी है अधर्णिय सभापती जी कि एस सी एस्टी ओबी सी को उनको बड़ी भागिदारी ने में है को कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है कि बाबा साहब के राजनीति को बाबा साहब के विचारों को खत्म करने के लिए कोई कसर उन्हों ने छोड़ी नहीं है वक्तब अबलेबल है चुनाओं में क्या-क्या बोलागा है वो भी अबलेबल है इतको भारत रत्म भी देने की तयारी नहीं थी वो भी भाज़पा के समर्फन से और सरकार बनी तब बाबा साहब को खालता कि इतना ही नहीं सिताराम केसरी अती पिषडी जाती से कॉंग्रेस पार्टिया देख से उठा करके फुटपात पर फैंक दिया गया वो भी सी वो वीडियो अवेलेबल है वो देश ने देखा शिताराम केसरी के साथ क्या हुआ क्या हुआ